दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल Civil Site Visit में। दोस्तों आज का वीडियो एक काफ़ी अच्छा वीडियो होने वाला है, क्योंकि आज मैं बताऊंगा कि जो हमारा River sand होती है या Manufactured sand है, उन दोनों में से अच्छी कौन सी है। घर की कंस्ट्रक्शन आग अगर आप उस सैंड से करवाओगे तो आपके घर में ना तो क्रैक्स आएंगे और उस घर की लाइफ भी काफ़ी ज़्यादा लंबी होगी। तो एक अच्छा वीडियो होने वाला है आप लोगों के लिए। अगर आप घर की कंस्ट्रक्शन करवा रहे हो तो दोनों का डिफरेंस बताऊंगा और बताऊंगा आपको सस्ता कौन सा पड़ेगा आपके लिए, घर के लिए अच्छा कौन सा है, प्लास्टर किससे करवाओ, ब्रिक वर्क किससे करवाओ या स्लैब में कौन सा रेता यूज़ करो। तो एक अच्छी वीडियो है, कंप्लीट वीडियो देखना, वीडियो पसंद आएगी लाइक करना और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो। डेली वीडियो डालता हूँ जो आपको काफ़ी हेल्पफुल होगी। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या है, मैं एक वीडियो इस पर पहले बना चुका हूँ जिसमें मैंने बोला था कि Crushed Sand River sand से कुछ चीज़ों के लिए अच्छी है, लेकिन आज इस वीडियो में मैं अलग हूँ उस चीज़ को लेके, क्योंकि River sand अभी इस समय अगर मैंने, क्योंकि जो एक्सपीरियंस देखा मैंने, काफ़ी मेरे को कमेंट्स भी आए सर, क्योंकि मैं क्रैक्स पे वीडियो डाली थी कि घर में क्रैक्स किससे आते हैं, तो वो वीडियो मैंने जब देखा, कमेंट्स आए, फ़ोटो भेजे गए, तो उससे मेरे को आइडिया लगा कि M sand और Crushed Sand एक कई जगह पे अच्छी मिल रही है, कई जगह पे ख़राब। तो वही चीज़ है River sand और Crushed Sand में, दोनों अच्छी हैं अपनी अपनी जगह, लेकिन मेन चीज़ क्या है, उनकी क्वालिटी। तो आपको अगर टेस्ट, मतलब मेन जो सैंड को टेस्ट करने के लिए मैं आई बटन ऊपर आपको लिंक दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा, सैंड को टेस्ट करो। बाकी मैं प्रेफर करता हूँ अगर आपको घर में अपने क्रैक्स नहीं चाहिए तो आप River sand यूज़ करो। River sand काफ़ी अच्छी है, थोड़ी कॉस्टली है, मतलब अगर वो आपको जो M sand है हमारी 20 से 35 रुपये क्यूबिक फीट में मिल जाएगी, ये थोड़ी फिफ्टी पचास रुपये क्यूबिक फीट मिलती है, महंगी है लेकिन काफ़ी अच्छी है। इसमें क्रैक्स आने के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं, क्योंकि इसकी जो पार्टिकल्स के साइज़ होते हैं या शेप है वो जो क्यूबिकल है, सर्कुलर है, जैसे मैंने एग्रीगेट की वीडियो डाली तो इसमें ऐसे साइज़ होते हैं जो अच्छे से वॉइड फिल कर देते हैं, अच्छे से बॉन्ड बनाते हैं सीमेंट के साथ, मोटार अच्छा बनता है, तो उससे घर में क्रैक्स कम आते हैं। अगर प्लास्टर करवा रहे हो या आप जोड़ाई करवा रहे हो ब्रिक वर्क, तो आप अगर River sand यूज़ करते हो तो काफ़ी बहुत ज़्यादा अच्छी है। लेकिन एक चीज़ उसमें देखनी है आपको, जब भी River sand यूज़ करो आप, River sand में सिल्ट कंटेंट और ऑर्गेनिक कंपाउंड मतलब मैटर जो रहता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है, क्योंकि वो नदी से निकल रही है, उसमें जो सिल्ट होगी वो काफ़ी ज़्यादा होगी। सिल्ट क्या होती है, जैसे इस पर मैंने टेस्ट भी डाला, जैसे मैं डिस्क्रिप्शन में बताया, लिंक दिया हुआ है। सिल्ट आपको ऐसे भी अगर हाथ में आप सैंड लेते हैं तो हाथ में आपके चमकीला पदार्थ लग जाएगा, जैसे आप सामने देख रहे हो मेरे हाथ में कुछ चमक रहा है ऐसा, वो क्या चीज़ है, वो सिल्ट है। सिल्ट और क्ले मेनली River sand में देखी जाती है, दो इसकी चीज़ें हैं ये, इस वजह से River sand आपको महंगी भी पड़ती है, लेकिन ये काफ़ी अच्छी है, इससे घर में क्रैक्स कभी नहीं आएंगे। अगर River sand, अच्छी River sand आपके एरिया में मिलती है तो मैं प्रेफर करूंगा इस समय कि आपको river sand, river sand use करनी चाहिए। और एक चीज़ और है, ये आपको महंगी ज़रूर पड़ेगी और इसमें वेस्टेज भी काफ़ी ज़्यादा निकलती है, लेकिन जो वेस्टेज निकलेगी इसकी वो आप एग्रीगेट में यूज़ कर सकते हो। मतलब ऐसा नहीं है कि ये आपका जो भी सैंड यूज़ होगी उसमें बोला जाता है कि River sand हम इसलिए यूज़ नहीं करते, उसमें काफ़ी ज़्यादा वेस्टेज निकलती है, लेकिन वही वेस्टेज आप अगर उसमें फाइन एग्रीगेट की तरह यूज़ करते हो कंक्रीट में तो वो अच्छा है। एक चीज़ और चीज़ इसकी अच्छी है कि ये एक अच्छा बॉन्ड बना लेती है कंक्रीट के साथ। एक तो वो वर्केबल भी होता है काम करेंगे। हमने जो सामने आप देख रहे हो जो कंक्रीट बनाया है वो River sand के साथ ही बनाया है, उसका एक अच्छा है, मतलब इसकी स्ट्रेंथ भी अच्छी है और इसके क्रैक्स आने के चांसेस काफ़ी, मैंने जैसे कहा, वो कम होते हैं। बाकी बात रही जो हमारी M sand है, मैन्युफैक्चर सैंड या जो हमारी क्रशर सैंड होती है वो भी अच्छी है, लेकिन क्या होता है अगर वो अच्छे तरीके से बनाई गई है, जो स्टोन क्रश्ड किए हैं वो अच्छे हैं तो अच्छा। ऐसे हम डस्ट बोलते हैं, डस्ट अगर आप सुनोगे डस्ट तो कहीं कंस्ट्रक्शन में मेनली डस्ट ही यूज़ की जाती है। जो सामने आप देख रहे हो वो डस्ट से बना हुआ कंक्रीट है, उसका कलर ही अलग दिखेगा आपको, जैसे एक मतलब मिट्टी का एक लगेगा, उसमें पार्टिकल छोटे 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 फाइन पार्टिकल काफ़ी ज़्यादा होते हैं, तो जो कंक्रीट होता है वो एकदम से ऐसे मिक्स हो जाता है, मतलब उसमें वॉइड्स कम बहुत ज़्यादा कम हो जाते हैं, तो वो भी एक अच्छा है उसमें। लेकिन आपको यह है सस्ता पड़ेगा क्रश सैंड, लेकिन उसमें क्रैक आने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं, मतलब क्योंकि जब उसको स्टोन को क्रश किया जाता है, बीच में कुछ ख़राब स्टोन निकले तो वो मिट्टी की तरह एक काम करते हैं, ऑर्गेनिक मैटर बन जाएंगे उसमें, तो वो होगा। लेकिन उसमें आपको जो क्रश सैंड होगी M sand, उसमें वेस्टेज ज़ीरो होती है, वो आपको सस्ती पड़ती है, तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन उसकी क्वालिटी पे डिपेंड है। तो क्वालिटी हमेशा चेक करनी है, अगर River sand भी यूज़ करो या क्रश सैंड भी यूज़ करो, दोनों को मैंने एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस बता दिए। मेरे ख्याल में अभी River sand अच्छी है, अगर उसके आप अच्छे क्वालिटी करते हो तो आपके घर में जो प्लास्टर में क्रैक मोस्टली देखा जाता है कि प्लास्टर्स में क्रैक आ जाते हैं, वो किस वजह से आते हैं, सैंड अच्छी नहीं हो। तो हमेशा आप ये ध्यान रखो कि सैंड जो भी यूज़ करो तो उसका टेस्ट ज़रूर करो, और सिल्ट कंटेंट टेस्ट करना है उसकी वीडियो में डिस्क्रिप्शन में दी है, आप देख लो। बाकी मैं प्रेफर करूँगा कि आप River sand ही यूज़ करो। Thank you guys.